Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel LWD job में। यदि आप job सर्च कर रहे हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, तो सभी राज्यों की vacancy के नोटिफिकेशन लगातार जारी हो ही रहे हैं। डीपीएस से शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट आया है। तीन राज्यों की vacancy है, एनटीटी, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सभी विषय हैं। इसके अलावा भी जो है कई पोस्ट हैं जहां पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। दो vacancy के जो नोटिफिकेशन है उनमें कोई भी जो है एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है और एक जो vacancy है उसमें आप लोगों को एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी। तो बहुत सही तरीके से जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया करें, कोई मिस्टेक ना करें और बहुत ध्यान से वीडियो देखें, नोटिफिकेशन पूरा पढ़ें, उसके बाद ही जो है अप्लाई करें, क्योंकि आपकी थोड़ी सी जो मिस्टेक है वो आप लोगों को ही नुकसान पहुंचा सकती है। इसमें SALARY आप लोगों को बता दूं कि नोटिफिकेशन में बिल्कुल बताया गया है कि SALARY और अलाउंसेस जो है डीपीएस सोसाइटी नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहेंगे। सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो है इसमें SALARY, साथ में एचआरए, एकोमोडेशन, रहने की सुविधा भी रहने वाली है। फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं तीनों राज्यों की vacancy इसी वीडियो में कवर करेंगे। आप अपने सब्जेक्ट जो है देखिएगा, आपके राज्य की vacancy है या फिर दूसरे राज्य में भी अगर जाना पड़े तो बिल्कुल आप लोग जो हैं अगर job सर्च कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोगों को जाना चाहिए। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Delhi public school Abu road Rajasthan से जो vacancy है। इसमें जो है फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने कहीं पर भी नहीं पढ़ाया है। दिल्ली पब्लिक स्कूल में जो है अनुभव मांगते हैं, लेकिन बहुत ही जो है कम आ, स्कूल होते हैं जहां पर फ्रेशर कैंडिडेट को भी ले लिया जाता है। ठीक है, तो ऐसे में ध्यान रखें जिन्होंने कहीं पर भी नहीं पढ़ाया है और ऐसी vacancy आती है तो ज़रूर आप लोग अप्लाई करें। एक साल का भी अगर अनुभव आपका यहाँ पर मिल जाता है तो आप अपने राज्य में जब भी vacancy निकलती है आप वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ देख लेते हैं मदर टीचर ग्रेड नर्सरी से ग्रेड सेकंड तक के लिए vacancy है। पीआरटी एंड टीजीटी की vacancy है। Mathematics, English, Hindi, EVS, science, social studies, physical education, librarian. तो आप अपना जो है विषय देख लें। पीजीटी में physics, chemistry, mathematics, biology, English, computer science, accounts, business studies, economics, Hindi, history, geography and political science. ठीक है, तो ये जो है एनटीटी, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की पोस्ट हो गई। मैं आप लोगों को बता दूं कि डीपीएस में जो पीजीटी के जो कैंडिडेट हैं जिन्होंने मास्टर डिग्री इन सब्जेक्ट में ली है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी के लिए जो है बीएड वाले अप्लाई करेंगे। पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं डीएड, बीटीसी, बीएसटीसी, डीएलएड वाले कैंडिडेट। मदर टीचर में जो है एनटीटी वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो है ज़रूरी नहीं है कि आपने जो है सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट जो है क्वालिफाई किया है। अगर इनको चाहिए होता है तो अलग से मेंशन कर देते हैं, बट इसमें नहीं किया। Language teacher English, French, German, Spanish की vacancy है। एक्टिविटी टीचर्स में dance, music, vocal, art and craft की है। टेक्नोलॉजी ट्रेनर्स की vacancy है। कोच में देखें आप, गेम्स में वीपीएड वाले अप्लाई करेंगे। स्विमिंग, Lawn tennis, football, cricket, basketball, badminton, athletics. Special educator की vacancy है, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना ज़रूरी है इसमें, ठीक है। रेजिडेंट्स नर्स की vacancy है तो बीएससी नर्सिंग या बीएससी ऑनर्स नर्सिंग वाले अप्लाई करेंगे, इसमें अनुभव मांग रहे हैं। रेजिडेंट नर्स के लिए वो अनुभव मांग रहे हैं, बाकी किसी में भी आपके पास जो है अनुभव नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है एज पर सीबीएसई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहेगी, मैंने आपको बता दिया क्वालिफिकेशन क्या रखेंगे। बाकी जो है ऐसे कैंडिडेट जिनको तीन साल से अधिक का अनुभव है उन कैंडिडेट को प्रेफरेंस देंगे, तो फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास अनुभव है तो उनको ये प्राथमिकता देंगे। Only apply if you are willing to relocate to Abu Road and can join on और बिफोर फिफ्थ मार्च 2025। इनका कहना है कि जो भी कैंडिडेट आबू रोड जो कि rajasthan में है, यहाँ पर आप जो हैं रह सकते हैं, ठीक है, तो आप जो है अप्लाई करें। फिफ्थ मार्च 2025 तक जो है आप ज्वाइन कर लें। SALARY के साथ में एच आर ए, एकोमोडेशन रहने की सुविधा रहेगी। तो जो आबू रोड rajasthan से बाहर के कैंडिडेट हैं तो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब रहने की सुविधा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। मेरे चैनल पर आप लोगों को बिल्कुल सही जानकारी दी जाती है, तो आप लोग ध्यान से जो है वीडियो देखा करें। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है W W W dot D P S Abu road dot com, आप खुद चेक कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस जहां पर आप लोगों को अपना सीवी भेजना है info at the rate D P S Abu road dot com, ठीक है। अपना बायोडेटा जो है तैयार रखें, क्योंकि बहुत सारी vacancy के नोटिफिकेशन आएंगे और आप लोगों को जो है भेजने होंगे, तो आप जो है अपना अच्छा सा जो है रिज्यूम तैयार कर लें। दूसरी जो vacancy है Delhi public school new town Kolkata से है। इसमें जो है जिनको एक्सपीरियंस है वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, आपको बता दिया। Teachers for senior secondary classes PGT में जो सब्जेक्ट हैं तो इसमें पीजीटी के साथ में बीएड और साथ में पाँच साल का अनुभव आपको होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। Mathematics, physics, chemistry, English, legal studies, sociology, history, political science, physical education, computer science, home science and account, ठीक है। अभी SALARY काफ़ी अच्छी देंगे, तो यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस भी मांग रहे हैं। मिडिल स्कूल टीजीटी में mathematics, English, chemistry, Hindi, computer science and Bengali, तो पोस्ट ग्रेजुएशन ग्रेजुएट हों आप टीजीटी के लिए भी, और साथ में बीएड और पाँच साल का अनुभव। पीआरटी के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, टीटीसी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, टीचर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट वाले, ठीक है। पाँच साल का जो है इसमें अनुभव जरूरी है। Pre primary mathematics, social studies, French, German, general science इसमें vacancy है। करिकुलम एक्टिविटीज़ में चेस कोच की, म्यूज़िक में vacancy है वायलिन एंड तबला की, तो ग्रेजुएट हो आप, पाँच साल का अनुभव हो।
सीनियर अकाउंटेंट की जो vacancy है तो कॉमर्स वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं पाँच से सात साल के अनुभव के साथ में। SALARY जो है ये क्या देंगे, तो डीपीएस सोसाइटी के अकॉर्डिंग इसमें SALARY एंड अलाउंसेज रहेंगे न्यू दिल्ली सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। Candidate are requested to send their application, तो आपको अपना एप्लीकेशन या बायोडेटा जो है आप लोगों को भेजना है अपने सभी डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी के साथ में दस दिन के अंदर। ईमेल एड्रेस इन्होंने दिया है T O H R D P S at the rate D P S N dot org dot in. बहुत सावधानी से जो है आप लोग सारा काम करें। Only shortlisted candidate will be called for interview, ठीक है। अभी दोनों मैंने आप लोगों को बता दी है, कोई एप्लीकेशन फीस नहीं देनी है इसमें। और यहाँ पर जो है इंटरव्यू के बेस पर ही जो है सिलेक्शन होगा। इसमें तो एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। Delhi public school new town Kolkata में है जो। नेक्स्ट जो vacancy है दिल्ली पब्लिक स्कूल बोकारो से है ये, और ये झारखंड में है, ठीक है। तो ये तीसरे राज्य की vacancy है। अब चलिए देख लेते हैं, एड्रेस तो पूरा ऊपर लिखा हुआ ही है। यहाँ पर जो है हेडमिस्ट्रेस या हेडमास्टर की vacancy है। इस vacancy में फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। एनटीटी नर्सरी ट्रेन टीचर की vacancy है। पीआरटी में English, Hindi, mathematics, science, social science, physical education female candidate के लिए। कंप्यूटर साइंस है, क्लासिकल डांस में कथक, भरतनाट्यम, कथकली, ओडिसी है। फाइन आर्ट की vacancy है। टीजीटी में English, Hindi, Sanskrit, mathematics, physics, chemistry, biology, history, economics, computer science. उसके बाद जो है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए English, physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy, business studies, computer science, information practice, physical education की vacancy है। फॉरेनर लैंग्वेज टीचर में जर्मन की, हिंदुस्तानी म्यूजिक में वोकल, तबला, वायलिन, सितार की है। वेस्टर्न म्यूजिक में वोकल, स्पेनिश, गिटार की vacancy है। काउंसलर की vacancy है स्पेशल एजुकेशन नीड में, ठीक है। अगर कोई मिस हो जाए तो आप ज़रूर देखें इसमें। योगा ट्रेनर की है, एआई रोबोटिक इंस्ट्रक्टर की है, पार्ट टाइम टीचर की भी vacancy है मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में, सी secondary and senior secondary classes के लिए ऑल सब्जेक्ट। लाइब्रेरियन की है, हॉस्टल वार्डन की है, बॉयज़ एंड गर्ल दोनों में, लैब असिस्टेंट साइंस की है, पब्लिकेशन एग्जीक्यूटिव की, नर्स की है, आईटी सपोर्ट एग्जीक्यूटिव की है, एचआर एग्जीक्यूटिव की है, ठीक है। इसमें फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। इस vacancy में एप्लीकेशन फॉर्म के लिए इन्होंने लिखा है कि स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, डीपीएस बोकारो की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। Application form is available on the school website. School की वेबसाइट का यहाँ पर दिया हुआ है D P S chess Bokaro dot com, ठीक है। Send duly filled print out with a recent photograph and supporting document within ten days अब आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट से लेना है और प्रिंट आउट निकालना है। अपनी रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको उसमें लगानी है, अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटो कॉपी लगानी है और 10 दिन के भीतर में भेजना है। एड्रेस यहाँ लिखा है, the principal Delhi public school Chas Chandan Kyari road, Chand, Chandan Kyari road, Chas Bokaro 827013। ठीक है, ये पूरा एड्रेस रहेगा द प्रिंसिपल से लेकर पिन कोड तक। इसमें आपको जो है डिमांड ड्राफ्ट 350 की बनाना है दिल्ली पब्लिक स्कूल चैस के नाम से। ठीक है, मेंशन नेम एंड पोस्ट, इन्होंने लिख दिया है कि आप लोग जो है एनवलप के ऊपर जो है नाम और पोस्ट ज़रूर लिखें on the reverse side of demand draft. ठीक है, डिमांड ड्राफ्ट जो है उसके पीछे भी लिखना है आपको, एनवलप के ऊपर भी जो है साफ-साफ लिखें नाम और पोस्ट किस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं। Management reserve the right to short list the candidate. ठीक है, तो ये मैनेजमेंट डिसाइड करेगा कि किन कैंडिडेट को जो है शॉर्ट लिस्टेड करेंगे। अब यहाँ पर जो है कोई अनुभव नहीं मांग रहे हैं, तो ये ध्यान रखें कि डीपीएस में जो vacancy आती है उसमें अक्सर जो है एक्सपीरियंस चाहिए ही होता है। तो ऐसी vacancy जहाँ पर फ्रेशर आवेदन कर सकते हैं, आप आवेदन करें। ये जो स्कूल है ये रेजिडेंशियल स्कूल है, आवासीय विद्यालय है, तो रहने की सुविधा भी इसमें रहेगी। ठीक है, अभी जो है फ्रेशर आवेदन कर सकते हैं दिल्ली पब्लिक स्कूल बोकारो के लिए और Delhi public school Abu road Rajasthan के लिए। तो ये तीनों vacancy के नोटिफिकेशन मैंने आपको अच्छे से बता दिए हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को डीपीएस बोकारो की जाना होगा, क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहीं पर मिलेगा, इन्होंने विज्ञापन में बताया है। ये देखिए यहाँ पर जो है आप लोगों को दिख रहा है vacancy फॉर्म 2025-26। ठीक है, यहीं पर मिल गया आपको होम पेज पर ही, बस इस पर क्लिक कर लेंगे। ये दोबारा से जो है नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, जो कि न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है, मैंने आपको बता दिया है, और यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, वही है एप्लीकेशन फॉर्म डिटेल में दे दिया है इन्होंने। इसमें एडवर्टीजमेंट था, वैकेंसीज फॉर्म लिख दिया है, लेकिन वैकेंसीज फॉर्म यहाँ पर नहीं मिल रहा है। अभी न्यूज़पेपर में इन्होंने लिखा है कि एप्लीकेशन फॉर्म आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा और आप लोगों को प्रिंट आउट निकालना है और फिल करके भेजना है। यहाँ पर जो है ऑनलाइन ऑनलाइन के यहाँ पर करियर पर जो है आप लोग क्लिक करते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पर भी मिल जाता है। ऑनलाइन भी जो है आप लोग इसको फिल कर सकते हैं। बाकी जो है आप लोग चेक करें, इन्होंने जो है होम पेज पर vacancy फॉर्म लिख दिया है, बट उसमें जो है फॉर्म नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में जो है आप लोग ऑनलाइन ही जो है फिल कर दें, ठीक है। यहाँ पर vacancy फॉर्म लिखा हुआ है, बस इसमें जो है एडवर्टीजमेंट डाल दिया है, ये ऑनलाइन जो है आप लोगों को फिल करना है, ठीक है। हो सकता है कि एक दो दिन में जो है यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म डाल दें, तो आप देखते रहें। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहेंगे यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जो भी है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.